हेलो गाईज, वेलकम बैक तो आवर यूट्यूब चैनल सर्वाइवल अप दे फिटेस्ट आज हम लोग डिस्कुस करेंगे वन अप दे मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक ट्रांसलेशन से रिलेटेट क्यूसन्स क्या हो सकते हैं अप्टर प्रोटीन फॉर्मेशन देन सबसे इंपोर्टेंट प्रोटीन सिंथेसिस के जो इनिविटर्स होते हैं ट्रांसलेशन के इनिविटर्स वो कौन-कौन से होता है और किस टाइप से प्रोटीन सिंथेसिस को इनिविट करते हैं यह सारी चीज़ें हम ल ट्रांस्पर आने सिंक्तिटेस किया करेगा उसको एडिप के साथ एडिशन करेगा तिन क्या करेगा तू फोसपो डारे डायन टू इन और गिनिक फोसपेट यहां से रिलेजल होंगे होगा जाएगा सब्सक्राइड का ऊच्छाव्ट होगा के लिए लिए बाद क्या यहांसे एंप्ध दिसेस्ट वज़ेगा और रांस्फर आ रहने पर अमईन इसीड की चार्जिंग हो जागी और उसके ट्रांस्पर आने के 3 prime end पे Amino Acid Add कर दिया जाएगा तो इस तरह से Amino Acid Transfer आ रहाने सिंथेटेस का मेकनिजम होता है तेन उसके बाद ट्रांसलेशन जो स्टार्ट होता है जैसे ही मेसिंजर आ रहाने न्यूकलेस दे बाहर आएगा वो किस फोग में आता है एक राउंड सर्कुलर वहां पर कुछ प्रोटीन होती है जिसके वजह से वह एक दूसरे से बाइंड कर दिया और जैसे वह से बाहर आजयेगा और जैसे ही नुकलेस से बाहर आता है तो राइबोजों की स्मॉल सब्यूनित है वह सबसे पहले बाइंड होगी और जैसे करेंगी जहां पर स्टार्ट कोड़ों है यूजी वहां तक वह सकेंड करेंगी देन उसके बाद वहां पर कुछ होंगे लाइक इनिशेशन फेक्टर 3 इनिशेशन फेक्टर फास्ट जो बाइंड है स्मॉल सब्यूनित पर वहां से डेशोशियेट होगी देन उसके पास लाट सब्यूनित आके पाइंड होती है तो इस तरह से यह पूरा मेकेनिजम होता है और स्टार्ट कोड़ों जो प् स्टार्ट कोड़ों इस तरह से यह पूरा मेकेनिजम होता है और सो जैसे ही लार्ज और स्मॉल सब्यूनित दोनों ही सब्यूनित जैसे बाइंड हो जाएगी तो क्या करेंगा अमाइन और इससारी ट्रांसपर आ रहने जो चार्ज ने फोम है उसको रिक्रूट कराएगा इ स्टार्ट घुञात हो इससे पहले कोछ up payment epoxy ज्रमाइन मिफियूनिनसी इस को कौने रिक्रूट कर वाना है इनिजेशन उसके बाहते हैषेस्ट हो जाता है किस तरह से यहां से स्केन करती हुए यहां पर आएगी और यह क्या है यह स्टर्ट कोड़ों एंदर उच स्पेसिफिक साइट प्रजेंट थे जिसको बहुत है A side, P side and E side A side क्या है, entry side है जहाँ पर charge transfer आ रहने जिसको recruit कराएगा सबसे first वाले को recruit करवाता है initiation factor 2 जो यहाँ पर recruit करवाएगा entry side पर then उसके बाद यह क्या करेगा यहाँ move करेगा, जो elongation factor G है, वो move करवाता है translocase का काम करता है then उसके बाद क्या होगा P Mystique होगा peptide bond का formation होगा peptidiire interference activity present Thank you 23 SRRNA के अंदर और pro spot kids के अंदर or eukaryote के अंदर 28 SRRN तो इस तरह से peptide bond का formation होगा यह anti couldons है, जो kaudon के साथ में complementary form करेंगे basis form करेंगे, उसके बाद क्या होगा, यह जो transfer RNA यह इस तरह से exit size से यहां से release हो जाएगा और यह जो पैप्टाइड और यह एगजिट हो जाएगा जिससे पैप्टाइड जो लॉंग पैप्टाइड चैनल बन्ती है ते लिएग्जिट होती है तिन उसके बाद जैसे ही stop code रहेंगे यहां पर क्या होगा termination होगा और टर्मीनेशन किस तरह से होता है कुछ फेक्टर्स आके बाइंड होगे जिसकी वज़ासे यह सारी चीजे जो स्मॉल सबिनेट है यह सब क्या हो जाएगी डिसोशीएट होने लग जाएगी और उसकी बाद क्या होजागा प्रोटीन का टर्मीनेशन कि प्रोटीन सिंतेसिस का टर्मीनेशन हो जाएगा तो इस तरह से स्टोब कोडोन पर होता है तर्मीनेशन इस टोव कवा जाते हैं यूजी ए यू आए एए एफ ज्लों फेक्सेशन है इसके जिससे रिलेटेट नबग कश बिसक्कार आइगा इसके पूरा मेकेणिजम होता है प्रोकेरियोट्स की कौन सी है और उनके फंक्शन कौन होते हैं वो सारी चीज़े नौट करके इसको अपने सामने पेस्ट कर लो जहां पर आप लोग बार बार उसको देख सको रिकॉल कर सको क्योंकि यह आपके एक्जाम में काफी हेल्प करने वाली है और यह यह जो वीडिय करने की कोशिश की ओके सो इसको एंड तक जरूर देखना अगर इसमें से जो इंपोर्टेंट पॉइंट है इसमें जो करेक्ट ऑप्शन हैं वह अगर आपने नोट कर लिए उनको रिकॉल कर लिया रिवाइस कर लिया उनको अच्छे से समझ लिया तो आपको और अगर आप को मेकेनिजम पूर समझ में आगया है तो डेफिनेटली आपका ट्रांसलेशन से रिलेड़ेड कोई भी कुशन नहीं चूपने वाला है तो इनिशेशन में क्या होता है इनिशेशन फेक्टर फास्ट जो क्या करवाता है एस साइट को ब्लोग करेंगा उसके बाद क्या होग जैसे ही यह डिसोश्येट होगा उसके बाद क्या होगा लांग सब्यूंट आके बाइंड होती है स्मॉल सब्यूंट पर यहीं सारे फॉंक्षण यूके रोट के अंदर यह सारे प्रोटिन करती इनका थोड़ा नेम थोड़ा डिफरेंट है यूके रिटिक इनिशेशन फे राइबوسों के पासे परण और अपने पास जो डिए प्रेंट एता है इसके पास ये जी टीपी बाॉंड फों में रहता है तो क्या करवाता है अपनी GDP कि उसको दे देता है तो तो जो GDP बाउंड फोर्म में रिलीज होगा उसको वापस से चार्ज करने का काम करेगा वापस से GDP में करने का काम करता है Elogation Factor Tz को Tz Tu cycle भी बोला जाता है तो उसके बाद Elogation Factor G यह एक Translocase है जो क्या करवाता है करता है जिसे प्रोटिन का सिंतेसिस हो रहा है मेसेंजर आरेने की साथ राइबोसों और समॉल और लार सब्सक्राइब करता है वहाँ पर कुंकर अगे इस तरह से खिदकता रहता है और वह क्या करेंगे इस तरह से जो हूँ स्वास्टवाइब दो परेंगे और पर प्टवाइड नूंसरा रही होता है और वो करवाथ है इन सारी प्रोटेन की नाम यूकरत में ये हैं यूकरतिक दिलोंगेशन पर टर वन एलफा बीटा गामा एंड़ जो एंड ट्वें इन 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 उसके बाद क्या होगा टर्मिनेशन के लिए रिलीस फेक्टर आएंगे तीन फेक्टर फास्ट स्टेकेंड एंड थर्ड जो फास्ट एंड सेकेंड है वह रिकिनाइज करवाता है यू एजी को एंड उजी ए जो स्टॉप कोडर ने उनको रिक नाइस करेंगे लेन उसके तो उसके बाद कुछ और प्रोटीन आते हैं जो जिसको बते हैं राइबोसोमल रिलीजिंग फेक्टर एंड इलोंगेशन फेक्टर जी जो जीटीपी बाउंड प्हों में आजाएंगा उसके बाद क्या होगा रिलीज ओप स्मॉल आज सब्यूनिट उप राइबोजोम राइ सब्सक्राइब करने की कोशिश करो कि यहां पर कौन सा इलोंगेशन फेक्टर आएगा तो यह सारे इलोंगेशन फेक्टर के फंक्शन आपको पता होने चाहिए जी क्या था ट्रांस लोकेश था जो यू के रिट के अंदर टू भी वही है यह दोनों तो सेम है उसके बाद टी यू क्या था यहां पर टी यू क्या था यहां पर कर रहा था अमारा अंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थार्ड और टी एस सब्सक्राइब आपको बिल्कुल अच्छे से याद होने चाहिए सो ऑप्शन नंबर थार्ड क्या हो जाएगा इसका सरेक्टम से नेक्स्ट क्यूशन है इस स्पेसिफिटी ओप ट्रांसफर आरेने रिकोगनेशन बाइए अमाइनो इसल ट्रांसफर आरेने थित राकम्राइन प्राइड हो द已 ब्लाइट हें अंदर ही प्राइब हो दे इंट्रीफिट ट्वाचे सिंथेड टरुटिम हो अब्सों नंबर स्पेसिफिथी ओहां रहेगी इंटिफीं लोग फ्रेजन नंवर सेटिंस और स्कश्व件 ब्सक्लारेंस का करीव एक्स्ट के इसमेंoule000rites through- awen को चार्ज करना ऊता है यह लेकिन चार्ण्फरारने काफी सारे-ट्राइप में चार्ज कर सकता है लेकिन उसमें क्या होता है करेक्ट अमाइनो इसीड चार्ज वो ट्रांसपर आ रहने पर उसके लिए अमाइनो इसीड के अंदर एक प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी प्रेजेंट रहती है इसमें एक केटालेटिक सबुनेट रहेगी और एक एडिटिंग पोकेट रहेगा जिसमें वह अच्छे से चेकिंग करके उसके बाद क्या करता है अमाइनो इसीड को चार्ज करता है ट्रांसपर आदाने पर इसमें क्या है इन केस ऑफ ऑफ आमाइनो इसीड विच सिमिलर स्ट्चर लाइक वैलीन एंड आइसलुचिंग अब इन दोनों मैइनों इसीड की सि बाद एंजम पोसीबल थूइस के टालाइटिक पोकेट एन एडिटिंग पोकेट इसके अंदर दो इस तरह की पोकेट प्रजेंट रहती है जिसमें वह अच्छे से चेकिंग करेंगा तरह देन उसके बाद क्या करेगा जो पर सो कितना सिंपल क्यूशन है नेक्स्ट क्यूशन है इसमें इसमें वही कॉंसेप्ट लगेगा लेकिन इसमें फ्रोडिक लेंगवेज चेंज है इसके बाद क्या है है कि इस तेसमें वहीं कुछ जब ताइब करेंड ने अगलत करेंगें गरेंग चरेंट करेंशन इसमें कॉछ not तो इसमें कि लिए उसमें कुछ ट्रांसफर आरने प्रज़न नहीं रहता है विद इस कोगनेट अमाइन इसिट हाव डू दीज बेक्टिया मेनेस्टू इनकॉर्परेट ग्लुटेमाइन इन प्रोटीन चुछ दे करेक्ट आंसर तो इसमें क्लुटेमाइन का वे इसमें ग्लूूटामेट को ग्लूटेमाइन में कर्वाइगा एंडब एस्पार्टिक एकटिक को असीन प्रांसफर आरने लिए लिए इस पेसिफिक वर ट्रांसपर आरने लू डूटामेट यह और छार्ज हेब और अश राज्र अश्यगा इस प्रया जाय झार दिस उफल्टेमी ज्ट मेरेट गलुटमी अश कैज़ का जाव भी आंव धिल्कुम्हें उज्कुम्हें घ्या को सब्सक्राइब अब स्वेजिए भी वही तो ग्लुटमीनिज्ट नायस राज्ट मेरे य आइसपर्जिन और गैसपर्जाजम एन टैमीज 1978 थैंड टो डार्यक्टन ट्रा silently 100 चाहिं निस पर ःजहें निन गैसबीग है कि लिक मैज़ेंजा इन दीन वह्यम याले इस फड्रसिऄन कि अ चाहिश है by asparted asparted and glutamate amino acid transfer RNA respectively and then asparted and glutamate attached to the transfer RNA are modified to asparted and glutamine respectively okay so correct answer क्या हुजा है इसका option number third next question amino acid transfer RNA synthetase are very specific for amino acylation of transfer RNA with the correct cognate amino acids however there is possibility of mismatch between transfer RNA and its cognate amino acid this error is corrected by inherent proof reading activity of the amino acid transfer RNA तो यह सारी information अभी मैंने फार्स्ट वाली किशन में बताई थी पहले क्योंकि उसके अंदर वो जो proof reading activity present रहती है ओके editing pocket present रहेगी और catalytic pocket present रहेगी in case of two very similar amino acid namely valine and isoleucine isoleucine transfer RNA synthetase employ the following possible approach for error free amino acylation so error free amino acylation कैसे होगा फस्ट में देखते है इत्रिमो निंकर्रेक्ट amino acid by hydrolyzing the amino acyl AMP linkage following first reaction step then it is activated by force proof reading activity leading to breakage of bond between the wrong amino acid and transfer RNA it has an intrinsic ability to recognize the structural difference between amino acids leading to abortive elimination इसा कुछ नहीं होगा then it gets sequenced third in the second step with the wrong amino acid and that freezes the amino acyl amino acylation process so D statement बिल्कुल character so option number sorry D statement correct नहीं है इसमें क्या होजाएगा A and B statement इसमें दोनुहीं character it removes an incorrect amino acid acid by hydrolyzing the amino acyl AMP linkage following by first reaction step first reaction step के क्या होती है इसमें AMP linkage form होता है then उसके बाद it is activated for proof reading activity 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 हो जाएगी leading to breakage of bonds between wrong amino acid and transfer RNA तो proof reading activity के वाज़े से wrong amino acid के बीच में और amino acid transfer RNA के बीच में जो गॉन्ट फॉम होए उसको क्या किया जाएगा ब्रेक किया जाएगा यह सारी चीज़ें पहले ही अभी discuss कर चुके दें एंड बी क्या होज़ेगा इसका correct answer next question is amino acid transfer RNA synthesis phase two important challenges they must recognize the correct set of transfer RNA for a particular amino acid they must charge all the all of these iso accepting transfer RNAs with the correct amino acid तो यह दोनों ही इसमें क्या होते हैं important challenges होते हैं amino acid transfer RNA synthesis के पास हों so both of these processes are carried out with high fidelity by the following possible mechanism वहीं proofreading activity वाला आई गया यहाँ पे so the discrimination ability resides predominantly at the acceptor stem of transfer RNA यह बिल्कुल correct statement है उसमें discrimination ability कहां पर present रहती है transfer RNA की acceptor arm में present हेगी then specificity is controlled by anti-cordon loop in transfer RNA में specificity is contributed by variable रूप नहीं variable रूप में नहीं रहेगी specificity is embedded in the amino acid synthesis test at the end terminus end terminus पे नहीं रहेगी so इसमें भी a and b क्या होजेगा current statement option number first then next question amino acid selenocysteine is incorporated into polypeptide chain during translation by selenocysteine को उसी तरह से add करेंगे तरह से यहां पर वहांपे किसको कर रहे थे glutamine को और aspargen को कर रहे थे तो इसका जो transfer RNA होगा वो किसका होगा serine का होगा okay so charging of serine into transfer RNA followed by modification of serine into selenocysteine and then incorporation through serine specifically placed stop codon यहां पर stop codon क्यों आया because selenocysteine किसको code करता है UAG को code करता है इस वज़े से option number four क्या होजेगा इसका correct answer next question है so अब जब questions आएंगे वो आएंगे translation mechanism related question इतने देर जो questions थे वो थे amino sel transfer RNA synthesis related question okay so first question है इसमें ribosomes prepared from a bacterium were fractionated by sucrose density gradient centrifugation यह experimental based question है and to separate the 30 50 and 70 population 70 population okay when the ribosome preparation was incubated individually with either elongation factor G or newly identified protein X or GTP the profile remained unchanged इसमें क्या किया गया when ribosome preparation was incubated ribosome preparation को अगर इन तीनों का separately अगर incubate किया गया तो उसकी profile में कोई चैंज नहीं आया देर उसके बाद likewise no changes were seen in profile when the ribosome preparation was incubated with elongation factor G plus GTP or protein X plus GTP इन दोनों को साथ में डाला तो भी कोई भी यहां पे चैंज नहीं आया देन उसके बाद हावेवर when the ribosome preparation was incubated with protein X elongation factor G and GTP together it resulted in the change of profile which shows a decrease of 70s area and increase the peak of 30 and 50s तो यहां पे क्या था 30s और 50s का peak जो है था वो बिल्कुल जो था as comparison to 70s तो उसमें क्या change आया है जब protein X को elongation factor G और GTP तीनों को साथ में यहां पे incubate किया तो फिर क्या हुआ इस तरह का profile आया means यहां पे क्या हुआ 70s subunit यहां से थोड़ी इसका graph तोड़ा इस तरह से low हो गया तो इसकी क्या reason हो सकता है इसका choose the option that defines the correct conclusion from the observation तो correct conclusion क्या निकाल सकते हैं अगर 70s subunit का जो यह peak है यह थोड़ा low हो गया इसका मतलब क्या हो गया है यहां पे assembly नहीं हुई assembly हो गया है जो dissociation हो गया है जो जितने भी ribosomal large subunit थी उसका क्या हो गया है dissociation हो चुका है यहां पर तो protein x किस तरह से work करेगी यहां पर as a dissociation factor work करे थी इसी वज़े से यह वाला जो peak था यह यहां पर high था यहां पर क्या हो गया लो हो गया तो dissociation factor with the which function in the presence of elongation factor G and GDP तो यह इन दोनों की presence में ही work कर दिए ओके otherwise इसको single यहां पर डाल रहे थे तो इसमें कोई भी changes नहीं दिख रहता है okay so option number second क्या हो देगा इसका correct next question ना फोस्पोराइलेशन ओफ यू केरियोटिक इनिशेशन फेक्टर टू एलफा सब यूट एट सेरीन 51 लेट्स तो यह जो यह इनिशेशन फेक्टर टू होता है वह क्या करवाता है रिक्रूट करवाता है चार्ज ट्रांसवर आर्ने को राइबोसों के पास में और अगर इस पर फोस्पोराइलेशन करवा जाता है तो यह क्या करवाता है यह जो इनिशेशन फेक्टर टू बी जो होता है वह क्या करवाता है इसको टीपी में करवाता है तो अगर इसका फोस्पोराइलेशन हो जाएगा तो फिर क्या होगा यह भी रुक जाएगा यहां पर सो इस दी इसका जो ये क्या होजाएगा है अपने घ्ली सायों म्पेशिए किसले बिचांब तो यहां पर वो जो option दे रहा था उसी का क्यूशन बना कि यहां पर दे दिया गया है तो इसमें क्या होगा नों टू एक्टिवेट ट्रांसलेशन ओप मैनी की मेसेंजर आरने प्रोसेसिंग शोर्ट ओपन रीडिंग फ्रेंज इन देट प्रेंड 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 करेक्ट हो दिगा नेक्स्ट क्यूशन है दूरिंग इच साइकिल ऑप चैन इलोंगेशन इन ट्रांसलेशन हो मेनी कन्फरमेशनल चैंज़ दस दे राइवर्जों अंडर्गो डेट अर कपल टू जीटीप हाइड्रोलासिस तो जीटीप हाइड्रोलासिस जहां पर इलोंग करने के लिए यूज़ करेगा तो ऑप्शन नमबर थार्ड क्या उज़ेशन का करेक्ट आंसर टू जीटीप का हाइड्रोलासिस होता है नेक्स्ट है वाट इस दे मिनिमम नमबर ऑफ एंटीपी ट्राइट ट्राइफ पोस्पेट इस रेक्वाइड फोर दे फोर्मेशन करें तो इसको कांट करें अगर अमायनरासर चांफर आरहने के साथ में जो एडिववी उसको भी अगर कांट करें तो यहां पर टॉटल होने चाहिए विकॉस एम्पी का फोर्मेशन हो रहा था करदो एक दर एक पार कितने हो रहें यह थो रहें को पर। टाइंब पर और इस तरह से फोड्यृत्य ट्राहिशन के टाइम होता है और हैं fraction करने के टाइम व तेर्क फोड्यृत्य शिम्टर करने के टाइम takich कि और?. यहां भें not true पूछा है in eukaryotic translation ribosome binding site or messenger RNA called causes sequences causes consistent sequence यह तो बिलकुल correct है then initiation transfer initiator transfer RNA is transfer RNA affect met तो eukaryotes के अंदर document नहीं होता है methenion होता है only so यह option wrong होजेगा उसके बाद initiator amino acid is methenion correct है लोगेशन फेक्टर यहांपे इलोंगेशन फेक्टर टू तो यह सारे याद रखने को बार बार इसको रवाइज करते हो सब्सक्राइब क्या है इसका इंकरेक्ट नौट रुप जाए नेक्स्ट क्यूशन है दूरिंग प्रोटीन सिंटेसिस इन प्रोकेरोर्स देप्टी डाइल ट्रांसफरेज एक्टिविटी इस रिक्वार्ड फोर्मेशन इस दूटू तो यह कहां पर प्रेजन रहती है कितनी ह राइबोजोमल आरने के अंदर प्रोटी डाइल ट्रांसफरेज एक्टिविटी प्रेजन रहती है और यही यू के रिट के अंदर 28S राइबोजोमल आरने के अंदर प्रेजन रही तो ऑप्शन नम्बर थाड क्या हो जाएगा इस परेक्ट आंसर नेक्स्ट कुशन इस वि प्रेजन रही तो मैमले एंद मेसेंजर आरने का है कि कोष्ज एक शीवें से अर्षं मर् सहकी है next time it has been observed that in 5 to 10 percent of the eukaryotic messenger RNA with multiple AUGs the first AUG is not the initiation site in such cases the ribosome skip over one or more AUGs okay so 5 to 10 percent of eukaryotic messenger RNA just in multiple AUGs present first AUG is not the initiation site in such cases the ribosome skip over one or more ages before encountering the favorable one and initiating translation this is postulated to be due to presence of following consensus sequence तो इसमें कौन कौनसी consensus sequence present देगी या तो वहां पर रहेगी CCA CCA और यहां पर इसके अंदर AUG present देगा और CCG CCA AUG present देगा ओके तो option नुमबर A and B के अज़ेगा इसका correct answer नेक्ट क्यूशन है प्रेजन्स ओफ एन internal ribosome entry site in messenger RNA internal ribosome entry site क्या करेगी यह कप प्रेजन रहेगी जब 5 प्रेम केपिंग जब absent रहती है और कुछ वायरस का infection हो जाता है तब क्या होगा 5 प्रेम केपिंग absent रहती है उस condition में translation करवाने के लिए internal ribosome entry site पे ribosome के bind होता है और translation होता है तो promote its translation under adverse condition adverse condition के अंदर यह क्या करेगा रहें translation को promote option number four is the correct answer next question is for continuation of protein synthesis in bacteria ribosomes need to be released from the messenger RNA as well as to dissociate into subunits okay these processes do not occur spontaneously they need the possible following possible condition तो इसके लिए क्या क्या चाहिए इक पॉनकों चीप्रोटिन से नोल होती है तो राइबोजॉम रिलीज फेक्टर एंड इलोंगेशन फेक्टर जी एड इन इन इस प्रोसेस्स यह बिल्कुल नहीं है एन इंट्रिंसिक एक्टिविटी ओप्राइबोजूम और उल अंचार्ज रांसफर आरने आर्णे ऐसा कुछ नहीं होता तो इन नहीं है तो नहीं होता हैं प्रोसेशन फेक्टर प्रोस्ट के अफॉर्श कने नियुकंत अब्ट नेक्सिन इस करता एं और शिर्ट थो फ्रोंगेस पॉलिए इसेम आर सजगेस्ट सब्सक्राइब ने बताया था जैसे कि circular messenger RNA present रहता है तो वहाँ पर क्या क्या रहाएगिया 5 svk पे ब्रजयेशन राधीbirds इसको बोलता है यूच्रेटिक इनिशासन क्या पाईनिग प्रोटीं क्यों पॉल्य। Aww तो यह करेक्ट है, उसके बाद, polyadenylation, binding protein and eukaryotic initiation factor 4a प्रमोट इस प्रोसेस, यह दोनु यह स्टेटमेंट के हो जाएंगे, करेक्ट, बाग्कि स्टेटमेंट यहां पे रहोंगे, तो A and C इस दे प्रेक्ट है, option number 3. The next question है, during elongation step or protein synthesis, translocation moves the messenger RNA and peptidyl transfer RNA by one codon through the ribosome, okay, जिसको elongation factor G करवा था है, translocation की तरफ आप करता है, translocation in E. coli involves GTP and elongation factor G. However, in vitro translation can take place independent of GTP, जब इसको in vitro करवाते हैं, तो GTP से independent होता है, GTP की requirement नहीं होती है, और elongation factor G की requirement नहीं होती है, based on these observations, the following hypothesis can be made, the molecular mechanism of translocation in vitro is completely different from that in vivo, completely different नहीं होती होती होती, उसके बार translocation activity is independent of GTP hydrolysis, translocation activity is completely dependent on GTP and completely dependent नहीं होती होती है, यहा पे, इन translocation activity is inherent in ribosome, However, the rate of translocation in vivo is enhanced significantly in presence of GTP and elongation factor G तो यह ribosome के अंदर inherently present रहेगी लेकिन इनकी presence में यह enhanced हो सकती है Option number D क्या हुजएगा हमारा बिल्कुल appropriate answer Next question is A protein has four equally spasid trypsin sensitive sites तो यह experimental best question है इसको अच्छे से read करके इसको draw करना की ज़रत है यहाँ पर मैं draw नहीं कर सकती हूँ लेकिन आपको इसको draw करके खुछ से solve करना वीडियो को post करके उसके बाद इसका solution देखना So a protein has four equally spasid trypsin sensitive sites which result in peptide fragment A1, A2, A3, A4 and A5 तो यहाँ बीच में four sites present है 1, 2, 3, 4 अगर five amino acid है तो four peptide one present है और four trypsin वो सारी site किसकी है trypsin की side present है upon digestion with trypsin peptide A2 and A5 represent end terminus and C terminus fragments respectively सबसे पहले present है A2 then उसके बाद दूसरी कोई peptide present है amino acid present है उसके बाद A5 सबसे लाशन में present है okay so now you are asked to synthesis this protein at time T0 you have you added all the 20 amino acids labelled with 14 C14 and initiated the synthesis at the time T4 full length of protein is synthesized तो T4 पे क्या होता है full length synthesized हो जाती if you stop the synthesis of protein in time T1 पे ही अगर इसको stop कर दिया जाए and digest the protein with trypsin trypsin के साथ digest के जाए which peptide will have maximum C14 label than others तो सबसे पहले तो T1 पे अगर इसको stop कर दिया तो सबसे N terminus पे कौन प्रेजन था A2 प्रेजन था तो maximum C14 labeling किसमें दिखेगी या पे सिर्फ A2 के अंदर दिखेगी because बाकिया तो सारी यहां पे synthesize भी नहीं हुई है तुकि यहां पे T1 पे ही अपने स्टॉप कर दिया है तो option number 4 क्या जाहिए तका correct answer then next is next question है genetic court से related which of the following statement about selenocysteine the 21st amino acid present in several enzymes is true तो selenocysteine के लिए क्या true है यह special pool of selenocysteine exists in the cell from where it is incorporated in the polypeptide chain by AUG with the help of special transfer RNA AUG की help से नहीं होगा यह wrong होगा उसके बाद selenocysteine is encoded by the stop button UGA with the help of special transfer RNA molecule यह विल्कुल correct हो सकता है यहां पे okay then next question है selenocysteine is encoded by the same codon, codon specific for systeine, systeine से नहीं होता है selenium यह भी नहीं होगा so option number 3 क्या होज़ेगे इसका correct answer क्यूंकि selenocysteine जो code करता वो UGH stop codon है उसको code करता है then next question है synthetically prepared messenger RNA contains repetitive AU sequences to AU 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 किस तरह से काभी सारी safe repetitive sequence present है the messenger RNA was incubated with mammalian cell extract which contain ribosons transfer RNAs and all the factors required for protein synthesis so सारे protein synthesis ते required जिनने भी factor है वहां present है then assuming no initiation codon is required for protein synthesis अगर कोई भी initiation codon भी यहां पर requirement नहीं है which one of the following peptide will most likely to be synthesized अगर यहां पर AU AU repetitive sequence present है and यहां पर कोई stroke codon की ज़रूरत नहीं है तो फिर क्या होगा AU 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 तो यहां पर कितनी possibility हो सकती AU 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 एक possibility यह होगी एक amino acid उसके बाद U A A एक possibility यह होगी उसके बाद क्या होगा AU तो 3 तो amino acid form होंगे और peptide कितना होगा single peptide form होगा इस तरह से अगर देखें option में single peptide composed of same amino acid नहीं same amino acid sequence नहीं होगी single peptide with alternating sequence of two amino acid two amino acid नहीं होगी three amino acid होने चाहिए आप है so a single peptide with alternating sequence of three amino acid यह बिल्कुल correct होजएगा then three different peptides नहीं नहीं यह आप है so peptide तो सिर्फ one होगा लेकिन AUA UAA and AAU इस तरह से three amino acid different form हो सकते इसका combination बना के देखें तो option number third क्या होजएगा इसका correct answer next question is engine regulation open reading frame implies open reading frame में क्या present रहता है intervening nucleotide sequence in between two genes a series of triplet codon not interrupted by a stop codon a series of triplet codon open reading frame क्या होते है basically इसके अंदर एक तो start codon हो और एक stop codon हो a series of triplet codon that begin with a start codon and end with a stop codon so option number third और थार्ड क्या जेंगा इसका correct answer next question is a deletion of three consecutive consecutive basis in the coding region of gene cannot result in तो अगर three consecutive basis के अंदर deletion हो गया तो वहां पर क्या क्या possibility है like यहां पर amino acid की काफ़ सार sequence present है और एक codon के अंदर three के अंदर अगर three basis के अंदर deletion होआ एक पूरा codon वहां से delete हो गया deletion of single amino acid three codon three basis जो होते हैं उसको single amino acid कोट करेगा single amino acid नहीं रहीगा वहां पर हो सकतना deletion हो जाए एक amino acid का और यह भी हो सकता है replacement of two adjacent amino acids by a single amino acid हो सकता हम पर same amino acid continuously तो वहां टू अगर same amino acid आ रहे हैं तो एक में अगर deletion हो गया एक single amino acid बचा रहे जाएगा यह भी हो सकता है replacement of a single amino acid by another without any other change in sequence of protein यह भी possibility है production of truncated protein तो truncated protein यहां पर नहीं होगी इस type का mutation होता है उसको बोला जाता है same sense mutation sorry same sense mutation नहीं बोलेंगे इसमें क्या होता है अगर three codon के अंदर mutation हो जाए प्रोटीन है वह बनने के chances काफे कम होते है वहां पर से one amino acid में चैल जाएगा okay so option no.4 क्या हो जाएगा correct क्योंकि यहां पर क्या पुछा है cannot result तो truncated protein नहीं फॉर्म होगी बागी यह सारी चीज़ फॉर्म हो सकते है deletion हो सकता है कुछ यह replacement हो सकता है कुछ amino acid का okay then next is imagine the following RNA sequence is translated in the mammalian cytosol and mitochondria RNA sequences RNA sequence क्या है AUG AUA CUG इस तरह की RNA sequences following are some putative peptide sequences तो यह peptide sequence है जिसके अंदर यह amino acid है okay cytosol के अंदर and mitochondria के अंदर find out the correct combination of peptide made in the cytosol and mitochondria तो इस ताइब के क्यूशन हमने dbd जयारप के अंदर काफी सारी क्यूशन्स डिसकस के थे तो जो भी क्यूशन्स होता है किसी भी एक्जाम में life sciences से related कि कोई भी एक्जाम लेलो क्यूशन्स का जो basic concept होता है वह बिल्कुल सीमिलर होता है इसमें थोड़ी सी लेंग्वेल घुमा फिरा के दे देते हैं इसको थोड़ा तप बना के देते हैं लेकिन basic जो उसको concept रहेगा वह वही रहेगा इसलिए आपको dbd जयाराप आले जो क्यूशन्स है क्यूशन्स सारे ही सारी उनिवर्सल है सबके अंदर से प्रजन देंगे लेकिन कुछ exception है mitochondria के अंदर तो वह exception हम लोग देखेंगे तो AUG उनिवर्सल स्टाट कोड़ों है लेकिन यहां पर क्या होगा यह अनादर मिथियोनीन को कोड करेगा लेकिन स्टाट कोड़ों नहीं स्टाट कोड़ों होगा और देखते हैं यहां पर स्टाट कोड़ों को करेगा उसके बाद मिठोफ़निय 9 on dive trajectory up drink 11 एबर यही मिठिवनियल को कोड़ करता है मिठ्योंनिन को करता है C u g leucine को उसके बाद यू जी यहां पर dar को नहीं करता है जब कि क्या करता है तो यहां पर exception है माइट्रोकॉंड्रिया के अंदर UGA-Z को को करेगा इसको नोट करना उन्हों के बाद CUU-Code को करता है और माइट्रोकॉंड्रिया के अंदर जो स्टॉक कोड़न होता है वह क्या होता है अंदर माइट्रोकॉंड्रिया के अंदर होता हुआ यून इसको कोड़न को खॉड którego को नुक्री के अंदर को स्टः। दांजियोंड्रोकॉंड्रोक्हाद्रोकॉंडबर को स्टंट को संट्र् 고양 मित्रोकॉंड्रेशा ऽिकलग स्ट-ध। तेकंड बचेंट करेंगेंस अब नियंग्स्ट कुश्ट इसके इसमें देखते हैं जो होता है वहांपे और कोई ने कोई फेटीजीड मिरिस्टोईग यहाँ पे मिरिस्टाइल एटेज्ट होगा ओके ऊप्षिन नमबर सेकिंड के ऊजएगा इसका क्रेक्ट एडिशन और कोलेश्टिरोल फिमिस तुम पोश्ट आंसलेशन नहीं है तो घ्लाइको सलेशन तो है हमें पता है और लिंग ते अनलीग उसलेशन भी होता है कभी सारी प्रोटीन पर एक्टिवेट और डिएक्टिवेट करने के लिए लेकिन प्रमीट अप्टीड डाइलेशन एसा कोई भी मोडिफिकेशन नहीं है तो अप्शन नमबर थार्ड क्या होजेगे इसका परेक्ट नेक्स्ट क्यूशन इल इन प्रोकेरियोर्स दा इनिशेटर ट्रांसफर आरने इस फास्ट चार्ज्ट विदे मिथियोनीन ओके मिथियोनीन से चार्ज्ट होता है फोलाउड बाइदे एडिशन ओगे फ फोर्माइल मिथियोनीन होता है ओल प्रोकेरियोटिक प्रोटीन्स है फोर्माइल मिथियोनीन एड देर अमाइनो टर्मिनल एंड टर्मिनल एंड पर नहीं होगा तो यह सुरी ओल प्रोकेरियोट्स नहीं हो सकते हैं यहां पर सो ऑप्शन नमबर फस्ट तो रों होजेगा यह करेक्ट है उसके बाद अमाइनो टर्मिनल एंड यह तो रोग हो जाएगा उसके बाद अमाइनो पेप्टाइड एज कुछ एंजाइम्स होते हैं ऑफन रिमूव दामाइनो टर्मिनल मिथ्योनिन को भी रिमू कर दिया जाएगा और उसके साथ और और अनादर 8-10 और जो 2-3 अमाइनोसी को और वहां से रिमूव करते हैं मिथ्योनिन के साथ में भी ऑप्शन नमबर यहां पर क्या हो जाएगा बी एंडी करेक्ट हो जाएगा बी एंडी ऑप्शन नमबर फॉर क्यों पूछा है इसमें नेक्स्ट क्यों इस इन बेक्टिया एंड फॉर माइन इस इस नौर्ड कैस्ट तो किसी ने सोचाएं यहां पर फॉर्स्ट आमाइन इस प्रेजन रहेंगे विकिन इस नहीं हुआ तो बिकोज अब फॉर्लविंग पॉसिबल रिजन ऐसा क्यों नहीं हुआ वही अमाइन प्रेज इस रिमोव करेगा अमाइन टर्मीनल मेथियोनीन इस वेल एज वन और टू अदिशनल अमाइन इस यह करेक्ट है थें दिफॉर्माइलाइज रिमोड फॉर्माइल इस Campus नहीं हुआ पै का यह करेगा छुआ । अम चिंट रेक्सर मेर्टी इसडियो करेगा और आथ। दम फॉर्माइल प्रेश कैसरा इस वेल कियोत टर्माइल इस दिफॉर्माइलाइज रिमाँ प्रेशोंग हुआ है क्रेक्ट है ? next question is the amino acid side chain of the four histones in the nucleosome are subjected to remarkable variety of post translational modifications such as phosphorylation acetylation methylation which one of the following post translational mark on histone tail is usually associated with transcriptional repressing वी कुशन हम आप में डिसक्स कर चुके थे जब फर्स्ट वाला वीडियो में ने बनाया था उसमें बताया था कि किस तरह से यह ट्रांस्क्रिप्शन को रिप्रेशन कौन करवाता है methylation of s3k9 क्योंकि यह hydrochromatid में convert कर देगा और सेकिंद करेक्ट है इसका नेक्स्ट है नेक्स्ट है नेक्स्ट कुश्ट है ट्रांस्लेशन इनिविटर से रिलेटेट कुश्ट है इसमें देखते हैं दूरिं युकरिटिक protein synthesis stress condition result in activation of specific kinases leading to phosphorylation of a key translation initiation factor that inhibit protein synthesis from a large number of cellular messenger RNA which one of the following factor is targeted to the kinases target of kinases तो यह भी हमने देखा था है eukaryotic initiation factor 2 alpha जो होता है उसको क्या किया जाता है फॉस्पोर रिलेटेट किया जाता है option number 3 correct है next question is chloramphenicol is a broad spectrum antibiotic which inhibits protein synthesis in prokeriors तो chloramphenicol क्या करता है 23S ribosome subunit की जो peptidyl transference activity है उसको inhibit करता है given below are a few statements regarding the mode of action of chloramphenicol तो chloramphenicol किसको inhibit करेगा peptidyl transference activity of ribosome बिलकुल correct है chloramphenicol can be used to treat moderate to severe infection because mitochondrial ribosome are non sensitive ऐसा कुछ नहीं होगा chloramphenicol bind to one of the domain of 23S rRNA यह भी correct है so a and c statement यह पर correct हो जाएंगे okay so correctly the mechanism action of chloramphenicol is option number second next question is puromycin is an antibiotic used to inhibit protein synthesis given below are few statements about the antibiotic puromycin किसको inhibit करता है यह amino acid transfer RNA की structure से resemble करता है okay और protein के initiation को synthesis को रोपता है so it entered the E side of ribosome where is it prevent E side भी नहीं होगा it block the translocation then यह भी नहीं होगा puromycin resemble the initiated transfer RNA transfer RNA F made and bind exclusively to the P side it resembles the amino acid transfer RNA and bind to the P side to the A side of the ribosome यह विलकुल करेक्ट है उसके बाद puromycin inhibits only prokaryotic protein synthesis prokaryotic को अंदर नहीं करता है यह prokaryotic and eukaryotic दोनों के अंदर ही क्या करता है protein के synthesis को inhibit करता है so d and f क्या होजेगा नेक्स्क्राइब करता है और ने से और बाइंड कहां पर होता है यह साइट पर यह यह रोकिरियोट्स और यह यह उकरियोट्स दोनों के अंदर ही protein synthesis को inhibit कर सकता है so true statement कौन से हो जागा d and f option number third next question is during heat shock during heat shock mammalian cells shut down global protein synthesis while including heat shock protein okay the possible molecular regulation that could explain the phenomenon तो इसमें क्या होगा messenger RNA of all proteins except those of heat shock protein undergoes degradation during heat shock kept dependent translation of most messenger RNA is affected during heat shock due to denaturation of kept binding protein eukaryotic initiation factor foreign यह विस्कुल correct हो जाएगा उसके बाद translation initiation of heat shock proteins messenger RNA take place through their internal ribosome entry site then heat shock protein messenger RNA क्या होगा और abundant during heat shock ऐसा नहीं होगा तो B and C option यहां हो जाएगा यहां पर correct statement होगा correct ही पुचाएं यहां पर next question is when one isolate ribosome from bacterial lysate apart from 70s 50s 30s okay ribosomal subunit one also find a small population of 100s 130s 150s subunits EDTA dissociates these larger subunits these larger ribosomal subunits into 50s and 30s suggesting that they have both the subunits okay upon addition of cations they they re-associate into 70s but none of the other forms could be detected what is the reason of for not of the obtaining greater than 70s form greater than 70s form यहां पर detect क्यों नहीं हुई उसे क्या reason हो सकता है because 100s and 130s etc. represent polysome that cannot be resembled D no without other cellular components तो इसका यह appropriate reason है option number third then next question is polysome profiling of cells created with three hypothetical translation inhibitors is shown in the plot below cheese sorry these three inhibitors are so these three inhibitors हैं जो अलग अलग टाइप से inhibit कर रहा है protein के synthesis को तो यह क्या है leaky inhibitor of translation यह है arrest ribosome at the initiation codon and यह inhibit कर रहा है ribosome की scanning को अगर scanning को इनिविट कर रहा है बोग क्या होगा यहां पर 48 and 60s subunit है 80s subunit present नहीं है it means यह क्या करेगा यह यहां पर 80s subunit form नहीं हुए है large subunit form नहीं हुए है it means यहां पर क्या होगा यही scanning को इनिविट कर रहा है और यहां पर क्या हुआ है यह यहां तक हुआ है इसका मदर यह इनिशेशन को इनिविट कर रहा है और यहां पर पॉलीजॉम भी फॉर्मेशन हो चुका है इस यहां पर क्या होगा लीखी इनिविटर और ट्रांसलेशन थोड़ा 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 ट्रांसलेशन होगा यहां प transfer RNA molecule तो 3 prime end of charged transfer RNA molecule को कौन resemble करता है Puryumythine औक चाहिए नमबर 3 next question है presence of selenocysteine in protein in E.coli is the consequences of to kaysay present amino acylation of a special transfer RNA by serine transfer RNA synthetase with serine followed by further modification of attached तो इस तरह से क्या होगा इडिक्शन होता है प्रोटीन के अंदर अप्शन नमबर थार्ड इसका करेक्ट है तो यह सारे ट्रांसलेशन से रिलेटेड आई होप यू लाइक दिस वीडियो थेंक्यू सो मच पॉर वचिंग अगर आपको वीडियो पसंद आते हैं तो लाइक ज THANK YOU